नमस्कार, BSc 2nd year की Botany की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में द्वितीयक Xylem और द्वितीयक Phloem की संरचना के बारे में पढ़ा था। द्वितीयक Phloem की संरचना के अंदर अपन ने द्वितीयक Phloem के एलिमेंट्स के बारे में पढ़ा था, जिसके अंतर्गत अपन ने सहकोशिकाएँ, चालनी तत्व और Phloem रेशे और Phloem मृदु ऊतक के बारे में पढ़ा था। आज के इस वीडियो के अंदर अपन Xylem की संरचना और उसके कार्य संबंध के बारे में पढ़ेंगे। तो जनरली जो वैस्कुलर मंडल होते हैं या वैस्कुलर टिश्यूज होते हैं वो Xylem और Phloem से मिलकर बने होते हैं। और Xylem का जो मुख्य फंक्शन होता है वो जड़ द्वारा अवशोषित अवशोषित जल और खनिज लवणों को पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य करता है। अब Xylem है जो अनेक प्रकार की जीवित और मृत सेल से बना होता है, जिन्हें Xylem तत्व कहते हैं। और इन Xylem तत्वों के बारे में डिटेल में अपन स्टडी कर चुके हैं। ये Xylem तत्व होते हैं ट्रैकिड्स, वेसल्स, Xylem fibre और Xylem parenchyma, इन सब के बारे में अपन पढ़ चुके हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर अपन को पढ़ना है जो आपके सिलेबस के अंदर भी दे रखा है, Xylem structure function and relationship. तो इसके अंदर अपन को वेसल्स और ट्रैकिड्स का फंक्शन के बारे में पढ़ना है। तो जनरली जो वाहिकीय तत्व होते हैं जिसके अंतर्गत ट्रैकिड्स और वेसल्स इंक्लूड की जाती हैं, ये मुख्य रूप से है जो जल और खनिज लवणों के सेवन का कार्य करती है, यानी कि conduction of water and minerals, इनका ये मेन फंक्शन होता है। और दोनों ही जो ये एलिमेंट्स होते हैं वो परिपक्व अवस्था में मृत होते हैं और संपूर्ण पादप शरीर में एक जाल के रूप में फैले रहते हैं। इनकी जो भित्तियां होती है वो मोटी होती हैं, जिसके कारण सक्रिय वाष्पोत्सर्जन की दशा में भी ये ऋणात्मक दाब को सहने की क्षमता होती है। यानी कि इनकी सेल वॉल है जो मोटी होती है, तो अगर नेगेटिव प्रेशर बढ़ भी जाए तो, तो भी ये सहन कर सकती हैं। फिर इनके दोनों सिरों पर छिद्र होते हैं और जिनके द्वारा सभी वाहिकाएं हैं जो परस्पर जुड़कर एक संबंध तंत्र बनाती है और इस तंत्र के द्वारा पौधों में जल है जो एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचाया जाता है। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं Phloem कार्य संरचना में संबंध, Phloem structure and function relationship. ये भी आपके सिलेबस के अंदर में दे रखा है। तो जनरली जो Phloem का मुख्य फंक्शन होता है वो पत्तियों में जो संश्लेषित कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनको प्लांट के सभी भागों और स्टोरेज ऑर्गन तक पहुंचाने का कार्य Phloem के द्वारा होता है।
फ्लोएम से जो खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण होता है वो मुख्य रूप से चालनी नलिकाओं के द्वारा होता है और जो चालनी नलिकाएँ होती हैं वो अनेक छोटी छोटी चालनी सदस्यों से बनी होती है। तो चालनी सदस्य, चालनी क्षेत्र, चालनी कोशिका, ठीक है, इन सब के बारे में अपन फ्लोएम की स्ट्रक्चर के अंदर पढ़ चुके हैं। फिर जो आसन चालनी तत्वों का जो कोशिका द्रव्य होता है वो चालनी क्षेत्रों द्वारा परस्पर संपर्क में रहता है। आसन चालनी तत्वों का मतलब होता है दो चालनी तत्व अगर पास पास मौजूद होते हैं या एक दूसरे के आसपास हो तो इनका जो साइटोप्लाज्म होता है वो एक दूसरे से चालनी क्षेत्र के द्वारा कांटेक्ट में रहता है। परिपक्व चालनी तत्वों का कोशिका द्रव्य अत्यंत पारगम्य होता है क्योंकि इसके अंदर जनरली जो माइटोकॉन्ड्रिया और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ही होता है तो ये धीरे धीरे जो डिस्ट्रॉय होने लग जाती है तो जो इनका साइटोप्लाज्म होता है वो ट्रांसपेरेंट हो जाता है। फिर जो चालनी तत्वों में क्रियाशील चालनी कोशिका होती है उसमें जो पी प्रोटीन होता है और ये पी प्रोटीन है जो इनकी सेल वॉल की भीतरी सतह से जुड़े रहते हैं और ये चालनी पट्टिका को बंद नहीं होने देते हैं। तो पी प्रोटीन का फंक्शन क्या होता है? एक तो चालनी पट्टिका या चाल सिव प्लेट होती है उनको बंद नहीं होने देते हैं। और पी प्रोटीन कहाँ सिचुएटेड होते हैं? तो जो क्रियाशील चालनी कोशिका होती है उनकी सेल वॉल की भीतरी सतह पर पी प्रोटीन जुड़े रहते हैं। अगर कभी कभार एक्सीडेंटली है जो चालनी तत्व क्षतिग्रस्त हो जाते हैं तो पी प्रोटीन क्या करता है? चालनी पट्टिका के द्वार को बंद कर देता है और जिससे स्थानांतरित होने वाले पदार्थों का सरण रुक जाता है, यानी कि जो बाहर की तरफ जा रहे हैं या ऊपर ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ जो जा रहे हैं पदार्थ, उनका प्रवाह है जो रुक जाता है। सह कोशिकाएँ भी चालनी कोशिकाओं को हेल्प करती हैं फूड फूड के ट्रांसफॉर्मेशन में। इसके लिए ये सह कोशिकाएँ क्या करती हैं? चालनी तत्व होते हैं उनको आवश्यक उपापचयी ऊर्जा प्रदान करती हैं। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं Growth रिंग या वृद्धि वलय। तो Growth रिंग या वृद्धि वलय के बारे में थोड़ा सा अपने आ, को पहले समझना होगा कि वृद्धि वलय होती क्या है। तो वृद्धि वलय या Growth रिंग इनको एनुअल रिंग के नाम से भी जाना जाता है। जो उष्णकटिबंधीय प्लांट होते हैं या उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगने वाले जो पौधे होते हैं उनमें जो कैम्बियम की सक्रियता होती है वो साल भर एक समान रहती हैं, जबकि जो शीतोष्ण क्षेत्र में उगने वाले पादप हैं उनमें है जो कैम्बियम ऋतुनिष्ठ सक्रियता दर्शाती है, यानी कि सीजनल एक्टिविटी शो करती है। कहने का मतलब है कि जो शीतोष्ण क्षेत्र में उगने वाले पादपों के अंदर जो कैम्बियम है विशेष ऋतुओं में जो सक्रिय होती हैं, लेकिन अन्य ऋतुओं में जो निष्क्रिय हो जाती हैं। तो इस कारण जो तने की व्यास में होने वाली वृद्धि को अगर अपन अनुप्रस्थ काट में देखें तो इसके अंदर सकेंद्रीय या कॉन्सेंट्रिक वलय दिखाई देते हैं और इन वलय को वृद्धि वलय या वार्षिक वलय कहा जाता है। ठीक है तो समझ में आया वार्षिक वलयों का निर्माण कैसे होता है, जो कैम्बियम की एक्टिविटी और यानी कि सक्रियता या अधिक सक्रियता या कम सक्रियता के कारण है जो वलय का फॉर्मेशन होता है। अब जो वृद्धि वलय होते हैं, वृद्धि वलय को संरचना, आकार, संगठनात्मक तत्वों के वितरण के आधार पर दो भागों में विभेदित किया गया है। नंबर एक होता है बसंत कास्ट और नंबर दो है शरद कास्ट, स्प्रिंग वुड और ऑटमन वुड। तो बसंत कास्ट या और शरद कास्ट क्या होता है, इनके बारे में अपन पढ़ते हैं। तो बसंत कास्ट का निर्माण कैसे होता है? तो जनरली जो बसंत ऋतु होती है उस समय जो पौधों की कायिक वृद्धि होती है या वेजिटेटिव Growth है वो बहुत ही तेज होती है या और जिसके कारण रस और जल के स्थानांतरण की अधिक आवश्यकता होती है पौधों के अंदर। तो उस समय जो कैम्बियम अधिक सक्रिय होकर द्वितीयक Xylem का निर्माण करती हैं और जब बसंत ऋतु में द्वितीयक Xylem का निर्माण होता है तो बसंत ऋतु में बनने वाले द्वितीयक Xylem को बसंत कास्ट या स्प्रिंग वुड कहा जाता है। तो बसंत कास्ट या स्प्रिंग वुड का मतलब समझ में आ गया होगा आपको I think कि बसंत ऋतु में बनने वाले सेकेंडरी Xylem या वुड को बसंत कास्ट कहते हैं। और ये कब बनता है? जब बसंत ऋतु में, क्योंकि वेजिटेटिव Growth प्लांट की ज़्यादा होती है तो उनको वाटर की ज़्यादा से ज़्यादा नीड रहती है, तो इसके लिए कैम्बियम एक्टिवेट ज़्यादा हो जाती है, तब है जो बसंत ऋतु बसंत बसंत ऋतु में जो बस, बसंत कास्ट का फॉर्मेशन होता है। फिर जो शरद कास्ट या अपन कह सकते हैं इसको ऑटमन वुड, तो शरद कास्ट का निर्माण या शरद ऋतु में बनने वाले द्वितीयक Xylem को शरद कास्ट कहते हैं। तो शरद ऋतु में यानी कि जो प्लांट्स की वेजिटेटिव Growth होती है वो धीमी होती है, तो इसके लिए वाटर की ज़्यादा नीड नहीं रहती है और इस कारण कैम्बियम है जो कम सक्रिय रहती है और कम सक्रिय होकर ये संकीर्ण आकार की वाहिकाएं बनाता है। यानी कि संकीर्ण का मतलब होता है सिकुड़ी हुई वाहिकाएं बनाता है। तो शरद ऋतु में बनने वाले द्वितीयक Xylem को अपन क्या कहेंगे? शरद कास्ट या ऑटमन वुड।
अब जो बसंत ऋतु में बनने वाली बसंत काष्ठ और शरद ऋतु में बनने वाली शरद काष्ठ, दोनों काष्ठ मिलकर तने के अंदर एक वार्षिक वलय का वार्षिक वलय बनाते हैं और प्रत्येक वार्षिक वलय स्तंभ की मोटाई में एक वर्ष में हुई वृद्धि को दर्शाता है। तो अपन इन वार्षिक वलयों के द्वारा प्लांट की आयु का निर्धारण कर सकते हैं और प्लांट की आयु का निर्धारण करने का, के अध्ययन को अपन क्या कहेंगे? वृक्ष कालानुक्रमण या डेंड्रोक्रोनोलॉजी। तो वार्षिक वलय या वृद्धि वलय क्या होती है? वार्षिक वलय या वृद्धि वलय का आप सीधा सा बता सकते हो कि एक साल के अंदर बसंत काष्ठ और शरद काष्ठ के कितने वलय बनते हैं? वही वार्षिक वलय हैं या वृद्धि वलय हैं। फिर आभासी वार्षिक वलय क्या होता है? तो कभी कभी द्वितीयक Xylem का विकास नियमित ढंग से नहीं होता है। किसी एक ऋतु में इसकी वृद्धि किन्हीं कारणवश रुक जाती है, परंतु अनुकूल परिस्थितियों में पुनः आरंभ हो जाती है। और इस अनियमितता के कारण अनेक शीतोष्ण और उष्ण कटिबंधीय जातियों में आभासी वार्षिक वलय बनते हैं। यानी कि जो आभासी वार्षिक वलय बनने का कारण है, जैसे बसंत ऋतु में जो बसंत काष्ठ बनती है, लेकिन अचानक ही आ, कोई वातावरणिक कारक हैं जो उसके अंदर बनने वाली काष्ठ को अफेक्ट करता है। फिर वापस कुछ तो उसकी है जो कैम्बियम की सक्रियता या द्वितीयक Xylem का निर्माण है जो रुक जाता है, लेकिन वापस जब फेवरेबल कंडीशन आ जाती है तो पुनः उस काष्ठ का निर्माण हो जाता है। तो इस तरह से प्लांट के स्टेम के अंदर आभासी वार्षिक वलय का निर्माण होता है। आपके सामने डायग्राम दे रखा है जो एनुअल रिंग्स को शो करता है। तो अगर आप किसी तने को तने का कार देखा होगा तो उसके अंदर इस तरह से गोलाकार वलय प्रेजेंट होती हैं या रिंग्स प्रेजेंट होती हैं। इन रिंग्स को ही एनुअल रिंग्स कहते हैं। तो ये एनुअल रिंग्स किसकी बनी होती हैं? एक तो बसंत काष्ठ और शरद काष्ठ, इन दोनों के वलय को सम्मिलित रूप से क्या बोलते हैं? एनुअल रिंग या वार्षिक वलय या Growth वलय, Growth रिंग या वृद्धि वलय कहते हैं। अब बसंत काष्ठ और शरद काष्ठ में अगर डिफरेंस देखें तो बसंत काष्ठ का निर्माण है जो वृक्ष की सक्रिय वृद्धि के समय होता है, जबकि शरद काष्ठ का निर्माण है जब कैम्बियम है जो कम सक्रिय होती है तब इसका फॉर्मेशन होता है। बसंत काष्ठ का निर्माण है जो बसंत ऋतु में वैस्कुलर कैम्बियम की सक्रियता के परिणाम स्वरूप होता है, जबकि शरद काष्ठ में शरद काष्ठ का निर्माण है जो शरद ऋतु में स्वयं वन कैम्बियम की सक्रियता कम हो जाती है, उस समय जो शरद काष्ठ का निर्माण होता है। बसंत काष्ठ में Xylem है जो ज्यादा बनता है, जबकि शरद काष्ठ में जो Xylem का निर्माण बसंत काष्ठ की तुलना में कम होता है।
बसंत काष्ठ में है जो Xylem में वाहिकाओं की मात्रा अधिक होती है, जबकि शरद काष्ठ में वाहिकाओं की मात्रा कम होती है। बसंत काष्ठ में वाहिकाओं की गुड़ी वाहिकाओं की गुहा चौड़ी होती है, जबकि शरद काष्ठ में वाहिकाओं की गुहा है जो संकरी होती है। बसंत काष्ठ में द्वितीयक Xylem या ऊतक या काष्ठ का रंग हल्का भूरा होता है, जबकि शरद काष्ठ में, शरद काष्ठ का रंग है जो गहरा भूरा होता है।